नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको मारुती सुजुकी इगनिस के कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि इस गाड़ी को बहुत खास बनाते हैं और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये गए लाल बटन को दबाएं साथ ही इस घंटे को दबाएं उससे होगा क्या जब भी मैं कोई नगी वीडियो डालूँगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन आजएगी और आप उस वीडियो को लिए है जैसा कि आपने देखा होगा कि आचकल गाड़ियों के इंटीरियर्स आल्मोस्सेम होने लगे हैं वो बस कलर कॉंबिनेशन में खेल करते रहते हैं बट सब में अब बटन्स देना शुरू करें बट इस बार मारुति सुजूकी ने कुछ अलगी करा इगनिस के साथ मारुति ने नॉर्मल बटन की जगा टॉगल स्विचिस दिये हैं और दर्वाजा खोलने के लिए इन्होंने कलर बार्स लगाया हैं और ये चीज़ भी अपने आप में बहुत ही यूनीक लगती है और आपको इस प्राइस सेग्मेंट में ऐसे इंटीरियर्स नहीं मिल सकते इगने 7-inch infotainment system के साथ आती है और इसमें Android Auto और Apple CarPlay दोनों दिये गए हैं तो गाड़ी खरीदने के बाद आपको अपना मुबाइल बदलने की जुरुत नहीं पड़ेगी जैसा कि आप देख सकते हैं गाड़ी का लुक थोड़ा सा बॉक्सी है पर इसी वज़े से इसका बूट स्पेस काफी बढ़ जाता है तो इस गाड़ी के बूट में आप अपने वीकेंड ट्रिप्स का लगेज अराम से फिट कर सकते हैं दो एरबैक्स, ABS और EBD इस गाड़ी के हर मॉडल के साथ आते हैं चाहें आप बेस मॉडली क्यों न ले तो ये गाड़ी आपकी फैमिली की सेफटी का भी ध्यान रखती है अगर आप 6 फूट या उससे छोटे हैं तो आप देख सकते हैं आपको headroom की कोई कम ही नहीं रहेगी और legroom भी मुझे इतना कम नहीं लगा ये गाड़ी automatic transmission में भी आती है तो आप वो भी choose कर सकते हैं और डेली में इस गाड़ी का extra room price 4.56 lakh से शुरू होकर 8.08 lakh तक जाता है अगर इस गाड़ी की average की बात करें तो petrol में 20 km पर लीटर की average देती है और diesel में 26 km पर लीटर की अगर आप ये गाड़ी लेने का सोच रहे हैं तो मेरे recording है बहुत ही अच्छी गाड़ी है और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे like करें जादे ही अच्छी लगे तो share और subscribe करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल free है तो दो बर सोचेगा मत वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जाराम जी की